नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के बारे में सभी जानकारियां दी जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 की। समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी का नया विज्ञापन भले ही अभी नहीं आ रहा हो, लेकिन ये आपके लिए एक बड़ा मौका है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 भर्ती में कौन-कौन से पद हैं और किन-किन विभागों में अलग-अलग कितने पदों की संख्या है। और इस भर्ती से संबंधित बहुत सारे प्रश्न भी विद्यार्थी पूछते रहते हैं और उम्मीद है कि आपके सभी प्रश्नों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। सबसे पहला प्रश्न है विद्यार्थियों का कि सर हमने Ro ARO 2016 में जब आवेदन किया था तब हमने ओ लेवल नहीं किया था और हमने बाद में ओ लेवल या P G D C A कर लिया है, तो क्या वो मान्य होगा? तो वो बिल्कुल मान्य नहीं होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की सभी भर्तियों में ये नियम है कि आवेदन की अंतिम तिथि तक वांछित योग्यता पूरी होनी चाहिए। इसलिए अगर आपने बाद में ओ लेवल किया है तो वो इस भर्ती के ARO में लागू नहीं होगा। फिलहाल हम लोग देखते हैं कि Ro ARO 2016 में कौन-कौन से पद थे। तो ये देखिए, कुल मिलाकर के लगभग तेरह विभाग थे। एक है आपका उत्तर प्रदेश सचिवालय, यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे नंबर एक में आरओ, और इसके बाद में जो दूसरा पद है उत्तर प्रदेश सचिवालय की एक और भर्ती है आरओ उर्दू समीक्षा अधिकारी, तो ये आरओ की है। तीसरे नंबर पर भी आरओ ही है, रिव्यू ऑफिसर अकाउंट समीक्षा अधिकारी लेखा, असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर, इसमें एआरओ भी है अकाउंट विभाग का। फिर है उत्तर प्रदेश सचिवालय की एक और वैकेंसी है असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर सहायक समीक्षा अधिकारी, चार नंबर हो गया। इसके बाद में आप इधर आ जाइए, उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन में भी आरओ एआरओ होते हैं, तो उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन में ये जो पोस्ट है एआरओ की है, ठीक है। इसी में पीजीडीसीए मांग, मांगा जाता है, साथ में ओ लेवल या पीजीडीसीए या ओ लेवल। इसके बाद में रिवेन्यू राजस्व विभाग है, इसमें भी असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की भर्ती 2016 में है। फिर है office of the chief election officer, तो ये निर्वाचन आयोग का है, इसमें असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर की पोस्ट है, एआरओ की है। उत्तर प्रदेश लेजिस्लेटिव काउंसिल सचिवालय की है असिस्टेंट रिव्यू ऑफिसर एआरओ। इसके बाद में ऑडिटर की पोस्ट है, असिस्टेंट अकाउंटेंट की पोस्ट है, स्टैटिकल असिस्टेंट की पोस्ट, पोस्ट है, इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेटर कम कंप्यूटर की पोस्ट है, ये महिला एवं बाल विकास विभाग की पोस्ट है। और महिला एवं बाल विकास विभाग की एक और पोस्ट है इन्वेस्टिगेटर कम कंप्यूटर की है। दो पोस्टें हैं इसमें है, बारह नंबर पे भी है और तेरह नंबर पर, पर भी है।
अगला है लीगल असिस्टेंट, ये भी महिला एवं बाल विकास विभाग है, इसमें भी लीगल असिस्टेंट की एक पोस्ट है, इसमें एलएलबी मांगा गया है, चौदह हो गया। इसके बाद में पंद्रह नंबर देखिए असिस्टेंट अकाउंटेंट, ये Uttar Pradesh public service commission Uttar Pradesh Lok Sewa Aayog की है। असिस्टेंट मलेरिया ऑफिसर की भी पोस्ट है। अभी हम बाद में पदों की संख्या की भी चर्चा करेंगे। Excise department junior auditor, assistant accountant commercial tax department की अठारह नंबर। फिर है आपकी बाट माप इंस्पेक्टर, जिसमें बीएससी मांगा जाता है मैथ के साथ में, तो ये उन्नीस उन्नीस पदों का ये जो विज्ञापन जारी हुआ था 2016 में, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, लास्ट डेट इसकी 27 अक्टूबर थी। और अब बात कर लेते हैं, अभी हाल ही में एक विद्यार्थी ने आरटीआई दाखिल की है, उसके बाद में भी कुछ अलग से भी जानकारियां मिली हैं, उनकी भी चर्चा इस वीडियो में होगी। तो मेरे पास है ये आरटीआई, और आरटीआई में किसी विद्यार्थी ने पूछा था उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से कि विभागवार बताया जाए कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के कितने पद हैं। इस एक बात पहले मैं बता दूं कि ये जो आरटीआई मांगी गई थी इसमें केवल समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के पदों के बारे में जानकारी मांगी गई थी, इसीलिए इस आरटीआई में केवल दो पदों की जानकारी मिलेगी कि समीक्षा अधिकारी के कितने पद हैं और सहायक समीक्षा अधिकारी के कितने पद हैं। बाकी जो पद थे जो आपने अभी देखा, बाट माप इंस्पेक्टर, मलेरिया, मलेरिया अधिकारी, बहुत सारे जो पद, पद थे उनकी जानकारी इस आरटीआई में नहीं है। उनकी भी कुछ जानकारी है वो मैं आपको अलग से बताऊंगा। समीक्षा अधिकारी पहले देख लीजिए आप। समीक्षा अधिकारी यानी आरओ, जिसमें ओ लेवल नहीं चाहिए, केवल बीए चाहिए, बीए बीएससी बीटेक जो भी किए हो आप स्नातक चाहिए। एक सौ पचासी पद हैं आरओ के, अड़तालीस सौ ग्रेड पे, राजपत्रित गस्टेड। फिर है आरओ लेखा के चौदह पद हैं, फिर आरओ के सात पद हैं, और फिर आरओ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में बारह पद हैं। कुल दो सौ अठारह पद आरओ के हैं। अब आपको मालूम होगा, अगर आपके पास विज्ञापन होगा या अगर आपको याद आ रहा होगा कि तीन सौ इकसठ पदों के लिए ये भर्ती निकली थी। टोटल पद कितने विज्ञापन में थे? तीन सौ इकसठ पद, ठीक है। तीन सौ इकसठ पदों में दो सौ अठारह केवल आरओ के हैं, यानी जो विद्यार्थी ओ लेवल नहीं भी किए हैं, जो विद्यार्थी पीजीडीसीए नहीं भी किए हैं, उनके लिए भी ये एक शानदार मौका है। अब देखते हैं कि एआरओ के कितने पद हैं। तो वो जो आरटीआई है उसमें देखिए ये एआरओ दूसरा पेज है, ये एआरओ का है। अलग-अलग भी इसमें दिया हुआ है कि आरक्षित पद कितने हैं, अनारक्षित पद कितने हैं। तो मैं केवल कुल पदों की बात करूंगा, आप लोग इसको देख लीजिए जूम करके। एआरओ उत्तर प्रदेश सचिवालय लेखा की इकतालीस पद हैं।
और छियालीस सौ ग्रेड पे आपको दिखाई दे रहा होगा। चौबीस पद हैं सहायक समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश राजस्व परिषद में जो एआरओ होते हैं उसके चौबीस हैं। इकतालीस लेखा उत्तर प्रदेश सचिवालय। इसके बाद में जो है आ, मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय में आठ पद हैं, जिसमें से अलग अलग दिया हुआ है कि पांच पद जो हैं वो जनरल के लिए अनारक्षित हैं, अनुसूचित जाति के लिए दो पद हैं और एक पद अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है और महिला के लिए भी एक पद है। तो तो इस हिसाब से जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी वाले जो पद हैं ये नौ हैं। इसके बाद में सहायक समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग, इसमें बारह पद हैं। तो कुल मिलाकर के जो एआरओ हैं वो हैं पचासी और जो आरओ के पद हैं वो हैं दो सौ अंठानवे। तो माफ कीजिएगा दो सौ अठारह, दो सौ अठारह पद आरओ के हैं और एआरओ के पचासी पद हैं। इनको आप दोनों को जोड़ेंगे तो लगभग तीन सौ तीन पद होते हैं। अब कुछ और पदों की जानकारी अलग से मिली है कि इसमें मलेरिया इंस्पेक्टर और जो बाट माप इंस्पेक्टर के जो पद हैं, मलेरिया इंस्पेक्टर के पद लगभग 21 हैं और बाट माप इंस्पेक्टर के पद लगभग 30 या 32 हैं। और तो तीन सौ इकसठ पदों में जो जानकारी निकल के आई है लगभग 350 55 पोस्टों की जानकारी मिल गई है। दो चार दस बारह पोस्ट जो हैं वो भी किसी इसमें जो पद दिए गए, जो विभाग दिए गए किसी के होंगे। तो दोस्तों ये जानकारी हो गई R O A R O दो हज़ार सोलह की। अब बात कर लेते हैं कि आ, वास्तव में क्या वाकई ये शानदार मौका है। तो बिल्कुल दोस्तों आ, ये बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि R O A R O दो हज़ार सोलह की भर्ती को आए लगभग तीन चार साल से ज़्यादा हो रहा है और बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो बहुत सारे पदों में यहाँ वहाँ चले गए हैं और बहुत सारे परिणाम भी आ चुके हैं, लोगों ने ज्वाइन भी कर लिया है। और चाहे वो पीसीएस की परीक्षाएं हों या उच्चतर की परीक्षाएं हों। अभी आपने देखा होगा कि फरवरी 2017 में R O A R O 2017 की मुख्य परीक्षा हुई थी और अभी कल के समाचार पत्र में आया है कि एक सौ छप्पन विद्यार्थियों ने कहा है कि हमको ये नौकरी नहीं करनी है, वो क्विट कर रहे हैं। R O A R O दो हज़ार सोलह को तो बहुत दिन हो गए, तो ऐसे तो बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हो गए होंगे जिनका कहीं और चयन हो गया होगा या वो परीक्षा नहीं देंगे। इसकी जानकारी आपको उसी समय हो जाएगी जब आप एग्जाम देने जाएंगे समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का। तो तीन चार महीने आपके लिए और हैं, इसलिए आप लोग पढ़ाई करना शुरू कर दीजिए और पीसीएस प्री और आरओ प्री दोनों की पढ़ाई साथ में करिए। ये हो गया आज का वीडियो। अगर ये सूचनाएं आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। एक जानकारी और दे दूं आप लोगों को कि अगर आपने अभी तक target with P S Parihar app को न डाउनलोड किया हो तो ऐप को डाउनलोड कर लें और पीसीएस प्री 2020 के मॉक टेस्ट में भाग लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।